दिल्ली के चप्पे चप्पे की खबरों पर हम रखते हैं पैनी नजर दिल्ली में अभी भी आग लगने के मामले नहीं रुक रहे हैं जहां आज की बात करे तो एक और आग लगने की घटना सामने आई हैं जहां दिल्ली के नरेला इलाके में एक पाइप फैक्टरी में भीशन आग लग गई है ऐसे में आखी चपेट में आने से कई लोग जुलस गए हैं जबकि कई लोग अभी भी अंदर फसे हुए हैं साथ ही सूचना मिलते ही दमकल की कई गाड़िया मौके पर पहुची और अंदर फसे लोगों को बचाने का कारे चल रहा है रिपोर्ट्स के अनुसा नरेला इलाके से सुबह 9 बचकर 35 मिनट पे सूचना मिलने पर 10 दमकल गाड़िया पहुची बताय जा रहा है कि फैक्टरी के पहले और दूसे तल पर आग लगी है आग लगने की वज़ा का खुला सा नहीं हो पाया है हाला कि ये भी बताए जा रहा है कि अभी तक तीन लोगों की जान बचा ली गई है जिसमें से और दो से तीन लोगों के अंदर फस्य होने की आशंका जताई जा रहा है फिलहाल बचाव अभियान अभी चल रहा है न्यूज रूम से मैं भी शिक्त मसी सबसे बड़ अपड़ कोचे